तो दोस्तों अभी बज रहे हैं शाम को पाँच और अभी जस्ट फ्री हुए हैं काम से, तो अभी शाम को सब्जी का जुगाड़ करना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं आज क्या बन रहा है सब्जी में। तो यहाँ से सिटी तो बहुत ज़्यादा दूर है, जो भी घर में अवेलेबल है उसी सब्ज़ी बनाई जाएगी। तो चलते हैं पेड़ में और देखते हैं कुछ सब्जी का जुगाड़ करते हैं और आपको बना के दिखाते हैं। पर तो ये आम का पेड़ है और अभी फ़िलहाल सब्ज़ी तो कुछ लगी नहीं है। कटहल देखते हैं, अगर कटहल तोड़ने में मिल जाता है तो कटहल को ही आज बनाएंगे। तो ये आ जाते हैं कटहल के पेड़ के पास। तो यहाँ पर देख सकते हो कटहल का पेड़ जो है लास्ट लास्ट में एक कटहल बचा है, वहाँ पे लगा हुआ है, उसी को तोड़ेंगे। बाकी ऊपर तो पेड़ बिल्कुल ही फल नहीं लगे। तो एक कटहल को तोड़ते हैं और इसको बनाते हैं। तो तोड़ने का जुगाड़ करना पड़ेगा सबसे पहले।
तो पेड़ पर चढ़ने के अलावा और कोई अपने पास जुगाड़ नहीं है, क्योंकि कटहल का जो फल होता है बड़ी मजबूती से लगा हुआ होता है, उसको काटना ही पड़ेगा। तो मैं चढ़ जाता हूँ पेड़ पर और इस फल को काट देता हूँ। तो ये आ गया फल अपने पास। तो सबसे पहले इसको हम काटेंगे कुल्हाड़ी की मदद से, क्योंकि छोटे जो चाकू वगैरह इसमें काम नहीं करेंगे। तो कुल्हाड़ी की मदद से नीचे लकड़ी के एक वो रख लेंगे, फिर उसके बाद इसको कट कर लेंगे। और कटहल को काटते समय एक सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात यह है कि कटहल को काटते समय हाथों में जो है तेल ज़रूर लगा कर रखें, क्योंकि अगर तेल नहीं लगाएंगे तो आपके हाथ में जो है इसका दूध जो है लग जाएगा और छूटेगा नहीं। तेल लगा करके इस कटहल को हम सबसे पहले काट लेते हैं और इसके छिलके कुछ इस प्रकार से निकाल लेंगे। और छिलके निकालने के बाद इनको फिर छोटे-छोटे पीसेस इनके बना लेंगे।
तो यहाँ पर कटहल के छोटे-छोटे पीसेस बना लेंगे और इसको अच्छे से वॉश करके रख लेंगे। तो हमने यहाँ पर चढ़ा दिया है कढ़ाई और डाल दिया है तेल। जब तक तेल गर्म हो रहा है तो यहाँ पे हमने चार मिर्च लिए हुए हैं और खड़े मसाले इनको डालेंगे सबसे पहले तेल पर। और हमने लहसुन भी छील कर रखे हैं। तो सबसे पहले खड़े मसाले डाल देंगे ताकि अच्छे से पक जाएँ। और खड़े मसाले जैसे ही पक जाएंगे तो हम इनमें डाल देंगे लहसुन और प्याज। तो लहसुन और प्याज की जो कलियाँ हमने काट के रखा हुआ है अलग से, तो उनको भी हम इसी में डाल देंगे। तो यहाँ पर खड़े मसाले और प्याज वगैरह जो है अच्छे से भुन चुका है। तो हम इसमें डाल देंगे कटहल। कटहल के हमने छोटे-छोटे पीसेस किए हुए हैं, सारी कटहल को डाल देंगे और धीरे-धीरे इसको चलाना शुरू करेंगे। और कटहल को हम धीमी आंच में पकाएंगे चूल्हे में, ताकि कटहल अच्छे से पक जाए। और इसमें हम पानी नहीं ऐड करेंगे। सबसे पहले कटहल को अच्छे से भून लेते हैं, फिर इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक डालने से थोड़ा सा कटहल गलने में थोड़ी आसानी रहेगी, तो हम इसमें नमक डाल देते हैं। फिर इसके बाद इसको अच्छे से ढक देंगे। और अगर कटहल बीच में जलती है तो आप लोग थोड़ा सा पानी भी छींट सकते हैं। और यहाँ पे हम कर ले रहे हैं मसाले की तैयारी। तो हमने यहाँ पे सिलबट्टे पे धनिया हो गया, जीरा हो गया और खड़े मसाले, सारे मसालों को अच्छे से पीस लेंगे। सिलबट्टों को स्वाद ही अलग आता है। तो मसाले हमने यहाँ पे पीस लिए हैं और यहाँ पे डाल देंगे हल्दी। हल्दी डालने के बाद जो भी हमने मसाला पीस रखा है उसको डाल देंगे और थोड़ा सा डाल देंगे यहाँ पे एवरेस्ट, क्योंकि एवरेस्ट का भी स्वाद थोड़ा सा आना चाहिए। तो यहाँ पे हमने सारे मसालों को डाल दिया है और अच्छे से इसको चला देंगे। और थोड़ा सा यहाँ पे हम पानी ऐड कर रहे हैं ताकि कटहल जो है नीचे से चिपके नहीं। तो अच्छे से चलाने के बाद हम यहाँ पे इसको ढक देंगे दस मिनट के लिए। तो हमने दस मिनट की ढक दिया था और कटहल जो है बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब इसको चलिए आपको सर्व करके दिखाते हैं गर्मा गर्म। तो कटहल देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। तो स्वाद तो अमेजिंग है इसका, क्योंकि देसी स्टाइल में पूरी बनी हुई है। तो वीडियो पसंद है लाइक शेयर सब्सक्राइब।